नमस्कार, आप सभी का स्वागत है Punjab Kesari में। मैं हूं आपके साथ ऋषिका गुप्ता। राजस्थान के डीग जिले के गोपालगढ़ थाना क्षेत्र में एक नाबालिग के साथ चार युवकों ने गैंगरेप की घटना को अंजाम दिया। नाबालिग के पिता ने बताया है कि वो tiffin center चलाता है। उसकी बेटी एक बिजली विभाग में कर्मचारी को खाने का टिफिन देकर घर आ रही थी। उस समय नरेगा भवन के पास चार युवक खड़े थे। इसके बाद चार युवक नाबालिग को जबरदस्ती पकड़कर नरेगा भवन के अंदर ले गए और उसके साथ ही बारी-बारी से रेप करने लगे। साथ ही युवकों ने पूरी घटना का वीडियो भी बना लिया। इस दौरान सोनू ने बाकी लोगों से कहा कि वो उसकी वीडियो बनाए, तब उन्होंने नाबालिग की अश्लील वीडियो बनाई। इस दौरान बारी-बारी से चारों ने नाबालिग के साथ रेप किया। आपको बता दें, वहीं इस घटना के बाद नाबालिग अपने घर पहुंची और अपने पिता को पूरी घटना के बारे में बताया। आरोपी ऋषिपाल नाबालिग के घर पहुंचा और पुलिस से शिकायत ना करने के लिए नाबालिग के पिता को पैसे का लालच दिया। नाबालिग के पिता ने चारों युवकों के खिलाफ नामजद रिपोर्ट दी है। पीड़ित के पिता ने शिकायत में कहा है कि जब उसकी बेटी टिफिन देकर वापस आ रही थी तो अंकित, ऋषिपाल, सोनू और लखन का लड़का, जिसके वही नाम से जाने जाते हैं, रास्ते में खड़े मिले। चारों ने नाबालिग को रोक लिया और उसके साथ छेड़छाड़ करने लगे। नाबालिग ने खुद को छुड़ाने की काफी कोशिशें की, लेकिन चारों उसे जबरदस्ती पास के नरेगा भवन में ले गए। इसके बाद नरेगा भवन में सबसे पहले अंकित नाम के युवक ने नाबालिग के साथ रेप किया। अभी के लिए केवल इतना ही, लेकिन ऐसी ताज़ा तमाम बड़ी अपडेट्स के लिए देखते रहिए punjabkesari.com।